नीता अमबानी लाइफस्टाइल दोस्तों देश के बड़े बिजनेसमैन मुकेश अमबानी का नाम इस दुनिया के टॉप रिचेस्ट लोगों में शुमार है ये बात लगबग सभी लोग जानते हैं मुकेश अमबानी का बिजनेस हो या उनका लाइफस्टाइल हमेशा चर्चा का विशेप बना रहता है लेकिन आज हम आपको मुकेश अमबानी के बारे में नहीं बलकि 3 लाग की चाय पीने वाली और 40 लाग की साड़ी पहनने वाली रिलाइंस फांडेशन की चेर परसन और फांडर नीता अमबानी की महंगी चीजों के कलेक्शन और उनकी लग्जरी लाइफस्टाइल के बारे में बताएंगे जो किसी प्रिंसेस से कम नहीं है दोस्तो भले ही आज नीता अमबानी एक रॉयल जिन्दगी जीती है लेकिन बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि एक वक्त था जब वो एक स्कूल टीचर थी और मीडिल क्लास फैमिली से बिलॉंग करती थी लेकिन कहते हैं ना कि वक्त बदलते देर नहीं लगती मुकेश अमबानी से शादी करने के बाद कुछ ऐसा ही नीता अमबानी के साथ भी हुआ और आज उनके पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं है वो एक रॉयल लाइफस्टाइल जीती हैं तो चलिए जानते हैं उनकी इसी रॉयल लाइफस्टाइल में इस्तमाल होने वाले कुछ सबसे महंगी चीज़ों के बारे में दोस्तो आपने अभी तक अमीर लोगों के घर, बिजनिस या फिर उनके महंगे फोन और कार कलेक्शन जैसी चीज़ों के बारे में सुना या पड़ा होगा पर आज हम आपको देश के सबसे अमीर घराने की बहू नीता अमबानी के साड़ी कलेक्शन के बारे में बताएंगे ये तो हम सब जानते हैं कि नीता अमबानी कितनी खुबसुरत हैं और खुबसुरत होने के साथ साथ उनका फैशन सेंस भी काफी अच्छा है अक्सर नीता अमबानी अपने fashionable अंदाज के चलते सुर्खियों में रहती है फिर मौका चाहे कोई भी हो नीता अमबानी हमेशा ही designer और महंगे outfit में दिखती है और उनकी खास बात ये है कि वो कभी outfit repeat नहीं करती उनके wardrobe में ऐसे बहुत सी महंगी और खास साड़ी देखी जा सकती है लेकिन हम आपको उनकी एक ऐसी साड़ी के बारे में बताएंगे जिसकी कीमत ही 40 लाक रुपे है जी हाँ 40 लाक क्यों चौक गए ना अब आप सोच रहे होंगे आखिर इस साड़ी में ऐसा भी क्या है तो चलिए आपको बताते हैं दरसल नेता अंबानी के बेटे आकाश अंबानी की शादी से जुड़े एक खास फंक्शन में पहनने के लिए इस साड़ी को तयार करवाया था जिसे चैन्ने के सिल्क डारेक्टर शिवा लिंगम ने डिजाइन किया था वीवा पाटू के नाम से मशूर इस साड़ी के साथ डिजाइनर ब्लाउस भी था जिसके बैक पर भगवान शिरी नात जी की छफी बनी हुई थी इस साड़ी को फेमस आर्टिस्ट लाजा रवी वर्मा की पेंटिंग की रिपलिका डिजाइन के अधार पर बनाया गया था साड़ी में सोने के तारों से कड़ाई की गई है सोने के अलावा इसमें एमेरोल्ड, रूबी, पुखराज, पर्ल और कैट आई जैसे रतनों का इस्तमाल किया गया है इस साड़ी की खासियत यहीं खतम नहीं होती आपको बता दें कि इस खुबसरत साड़ी को कांजी वरम आर्ट में एक्सपर्ड 36 महिला कारीगरों ने मिलकर तयार किया था साड़ी का वजन ही 8 किलोगराम था और इसे पूरा करने के लिए कारीगरों को एक साल से भी जादा का वक्त लगा था दोस्तों एक आम इंसान के लिए तो 40 लाग के साड़ी के बारे में सोचना ही शायद बहुत बड़ी बात होगी आपको इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके बताइए हर महिला की तरह नीता अंबानी को भी सजने सवरने का बड़ा शौक है ये बात अलग है कि और महिलाएं अपने इस शौक को पूरा करने से पहले 100 बार सोचती है वहीं नीता अंबानी को मेंगे गहने खरीदने से पहले सोचना नहीं पड़ता गोल्ड और कुंदन जुल्री नीता अंबानी को सबसे जादा पसंद है अपनी प्रोफेशनल एक्टिविटीज के दोरान नीता अंबानी सॉलिटेर्स से बनी जुल्री को पसंद करती है यहां तक की नीता किसी भी स्टार पार्टी या इवेंट में जाती हैं तो उनका लुक देखने के लिए वालिवुड स्लैप्स भी काफी बेताब रहते हैं नीता अंबानी को आउटफिट के साथ जुल्री मैच करना भी बहुत अच्छी तरह से आता है आकाश अंबानी की शादी में नीता ने लाल रंके आउटफिट के साथ वाइट और ग्रीन एमराल्ड जुल्री पहनी थी माना जाता है कि जुल्री नीता के कलेक्शन की सबसे महंगी जुल्री में से एक है ये तो फिर भी नेकलेस है जिसकी कीमत करोडों में होगी पर इनकी तो अंगूठी की शुरुआत की कीमत भी पांस से साथ लाग रुपे होती है हाला कि नीता अंबानी की जुल्री में उनकी सबसे पसंदीदा वो कीमती डामेंड रिंग है जो मुकेश अंबानी ने उन्हें प्रपोज करते वक्त पहनाई थी इसकी कीमत आज से 30-32 साल पहले 18,700 रुपे थी सुभा की शुरुआत चाय की चुस्कियों के साथ तो हर कोई करता है मगर वो चाय जादा से जादा 10 रुपे, 20 रुपे या फिर 100 रुपे की होगी जिसे आम लोग रोज सुभा पीते हैं मगर देश के सबसे अमीर आदमी मुकेश अंबानी की बियोडिफुल वाइफ नीता अंबानी की दिन की शुरुआत जिस चाय से होती है उसकी कीमत सुन आप चौक जाएंगे शायद जितनी कीमत नीता के एक दिन की चाय की है वो किसी आम आदमी की पूरी जिन्दगी की चाय की कीमत से भी जादा है जी हाँ, नीता अंबानी जो चाय पीकर सुबा दिन की शुरुआत करती है उसकी कीमत तीन लाक रुपे है क्यों चौक गए ना मगर ये बिलकुत सच है अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आखिर इस चाय में ऐसा क्या है जिसकी वज़े से ये चाय की कीमत इतनी ज़ादा है तो आपको बता दें कि नीता अमबानी जो चाय पीती है उसकी चाय की पत्ती तो महंगी आती ही है साथ ही वो जिस कप में चाय पीती है वो भी सोने का है एक मीडिया इंटर्व्यू के दरान जब नीता अमबानी से पूछा गया उनको सबसे ज़ादा किस महंगी चीज का शौक है तो उन्होंने बताया कि वो चाय की शोकीन है वो हमेशा सोने की कप में चाय पीती है इससे उनकी सेहत अच्छी रहती है दरसल नीता अम्मानी जिस कप में चाय पीती है वो जापान का सबसे पुराना क्रॉकरी ब्रेंड नौरी टेक है ये क्रॉकरी सेट 50 पीस का आता है इस पूरे सेट की कीमत 1.5 करोड रुपे है तो हुई ना इस हिसाब से एक कप चाय की कीमत 3 लाक रुपे और शायद यही वज़े है कि आज 50 से ज़ादा उम्र के होने के बाद भी वो बेहत खुबसूरत नजर आती है और उन्हें देख कर कोई भी उनकी उम्र का अंदाजा नहीं लगा सकता दोस्तों ये बड़े बड़े लोग क्या जाने हम आम लोगों की चाय का स्वाद अपनी सिंपल सी चाय के लिए एक लाक तो बनता है ना वैसे तो दुनिया भर की घडियां समय ही बताती है मगर किसी की बनावट अलग होती है तो किसी में इस्तमाल की गई मशीन खास होती है मिसिस अंबानी के हाथ में सजने वाली घड़ी मगर आम घड़ियों से अलग ही है वैसे तो इनकी घड़ी भी समय ही बताती है पर कहते हैं ना शौक बड़ी चीज होती है सहब नीता अमबानी की घड़ियों का ब्रांड ही अलग होता है उनके हातों में सजने वाली घड़ी, बुलगैरी, कार्टियर, राडो, गुची और कैल्विन क्लेंड ब्रैंड्स की होती है इन ब्रैंड्स की घड़ियों की रेंज ही 2,00,00 रुपे से स्टार्ट होती है दोस्तों आप कोंसे ब्रैंड की घड़ी पहनना पसंद करते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए नमबर 5, बैक कलेक्शन नीता अमबानी को लग्जुरी हैंडबैक्स का भी शौक है, उनके पास इसका पूरा कलेक्शन मौजूद है शायद ही दुनिया का कोई महंगा ब्रैंड होगा जो नीता अमबानी के पास ना हो नीता अमबानी को हर्मीज, चैनल, सैलीन और जिमी चू जैसे ब्रैंड के हैंडबैक्स करी करना पसंद है जादतर फंक्शन में नीता अमबानी, जीवडिट लैबर्स के गडेश कलच के साथ देखी जाती है इन छोटे साइज के कलच पर हीरे जड़े होते हैं, जिसके कीमत 3-4 लाग से स्टार्ट होती है अगर आपको भी लगजरी हैंडबैक्स का शौक है, तो इस वीडियो पर एक लाइक तो बनता है हर महिला को लिपस्टिक लगाने का बड़ा शौक होता है आपने भी बहुत से ब्रैंड्स के लिपस्टिक लगाई होंगी, जिनकी कीमत 100 रुपे से लेकर जाद से जादा 1000 रुपे होती होगी लेकिन जब आप नीता अंबानी के लिपस्टिक की कीमत सुनेंगे, तो आपके पैरो तले जमीन खिसक जाएगी नीता अंबानी के लिपस्टिक इतनी महंगी है कि उसकी कीमत में एक आम इंसान अपने लिए एक अच्छा खासा घर खरीच सकता है दरसल नीता अंबानी लगबग 40 लाक रुपे की लिपस्टिक लगाती है इस लिपस्टिक को खास दोर पर ओर्डर देकर बनवाया जाता है जिस पर सोने की परत और हीरे जड़े होते हैं यही कारण है यह इतनी महंगी होती है रिलाइंस इंडस्ट्रीज के मालिक बैक्स के साथ-साथ महंगे जूतों का भी शौक रखती हैं उनके पास पैट्रो गाश्या, जिम्मी चू, पहले मोडा, मालिन ब्रैंड के तमाम जूते और सैंडल हैं इन सभी ब्रैंड्स के शुरुवाती कीमत ही लाखो रुपे में होती है ऐसा कहा जाता है, नीता अमबानी कोई भी जूते या सैंडल एक बार इस्तमाल करने के बाद दुबारा नहीं पहनती हैं दोस्तों ये तो फिर भी ब्रैंड्स हैं, जिनके बारे में कभी न कभी आपने सुना होगा लेकिन उनके लग्जरी लिस्ट में ऐसे ऐसे ब्रैंड्स शामिल हैं, जिनका आपने नाम भी नहीं सुना होगा दोस्तों अभी तक तो आपने उनके इस्तमाल में आने वाली विबिन परसनल और लग्जरी चीजों के बारे में तो देख लिया लेकिन अब हम आपको निता अंबानी जिस पानी का इस्तमाल पीने के लिए करती हैं, उसके बारे में बताएंगे उस पानी की खासियत और उसका प्राइस सुनकर आपकी आँखी खुली की खुली रह जाएंगी निता अंबानी की 750 एमल की एक बोतल की कीमत लगभग 40 लाक रुपे है जी हाँ 40 लाक ये पानी दुनिया में बहुत ही कम लोग पीते हैं अब जाहिर सी बात है जिस पानी की कीमत ही लाकों में हो उसे कोई आम इनसान तो पी नहीं सकता अक्वा डी क्रिस्टैलो ट्रिब्यूटो नाम की एक विदेशी ब्रैंड कमपनी है जिसके 750 एमल के बोतल की कीमत लगभग 60,000 डॉलर्स है जो इंडिन करेंसी में 40 लाक रुपे होती है अब आप सोच रहे होंगे आखिर ये पानी इतना महंगा क्यों है तो आपको बता दें इस बोतल की विशेश बात ये है कि ये बोतल शुद्ध सोने से बनी है इसके अलावा ये बोतल अन्य रतनों में भी पाई जाती है और इस पानी में 5 ग्राम सोना भी मिलाया जाता है जो सेहत के लिए काफी लाबकारी होता है और यही वज़ा है कि ये पानी इतना महंगा है दोस्तों जहां एक तरफ लोगों को नॉर्मल पानी तक सही से नसीब नहीं होता वहीं अमीर लोग 40 लाग तो पानी में ही खर्च कर देते हैं आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो में जाद से जादा लाइक करने के साथ साथ इसे अपने दोस्तों और रिष्टदारों के साथ शेयर भी कर दें साथ ही अगर आप हमारे यूटिब चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें फिलाल आज के लिए बस इतना ही अब दीजिया इजादत आपका शुक्रिया